नमस्कार मैं मांसी आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बीएच बीसी न्यूज में और आज आपके लिए लेकर आई हूँ इंटर्टेन्मेंट के गलियारों से कुछ तड़कती फड़कती खबरें सुहाना मौसम और सुहाना सफर और इसी सफर में फ्रांस में छुट्टिया मनाने निकल पड़े हैं ये दोनों जाने माने कपल अब आप सोच रहे होंगे कि मैं किसकी बात कर रही हूँ चलिए बता ही देती हूँ दरतल हम बात कर रहे हैं बॉलिवुड की देसी गल और उनके हम सफर निक जॉनस की प्रैंका और निक पैरिस में जॉनस और सोफी टर्नर की शादी अटेंट करने के बाद ये कपल फ्रांस में रोमैंस के लिए निकल पड़ा है और इसी के साथ दोनों ले रहे हैं कुकिंग क्लास और एक दूसरे के लिए बना रहे हैं डिशिस जिसका वीडियो हाल ही में निक ने अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर अपलोड किया है पाँच किलो वजन बढ़ा कर अपनी दूसरी फिल्म के लिए जल्द ही तयार नजर आएंगी अनन्या पांडे जिहां जल्द ही पती पत्नी और वोकार रिमिक लकनों में शूट होने जा रहा है जिसका फर्स्ट लुक सभी के सामने आ चुका है इसे के साथ बॉलिविट के गलियारों से खबर आई है कि अनन्या पांडे अपनी दूसरी मूवी के तयारी के लिए इतनी एक्साइटेड है कि पाँच किलो वजन बढ़ाने जा रहे हैं उनका कहना है कि वजन बढ़ाने के लिए उन्हें हर दो घंटे में कुछ ना कुछ खाना पड़ता है बॉक्स ओफिस पर अब भी बरकरार है जादू सलमान की भारत और अक्षे की केसरी का रिकॉर्ड तोड़ कर शाहिद ने इस साल सबसे जादा कमाई करने वाली फिल्म में अपनी जगा बना ली है आपको बता दें कि 200 करोड का आकड़ा पार करने के बाद भी फिल्म कमाई करने में रुकने का नाम ही नहीं ले रही है शाहिद की कबीर सिंग का फीवर लोगों पर ऐसा चड़ा है कि सोशल मीडिया से लेकर हर जगा बस कबीर सिंग ही चाय हुए है अब चाय भी क्यों ना? शाहिद की अक्टिंग है ही ऐसी तभी तो हर जगा हर किसी की जुबान पर बस कबीर सिंग ही है चीते के साथ सेलफी में नजर आई ये एक्ट्रस ट्रोलर्स ने बनाया निशाना हाल ही में जांबिया में हॉलीडे मना रही कीरती सनन ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर चीते के साथ एक फोटो अपलोड किया है जिसकी वजे से वे आ गई हैं ट्रोलर्स के निशाने पर इस पिक्चर को कई सितारों ने लाइक किया पर शायद फैंस को कीरती का चीते के साथ पोटो प्लिक कराना पसंद नहीं आया और उन्होंने कर दिया ट्रोल इतना ही नहीं यूजर्स ने तो ये तक लिख डाला कि चीते को ड्रग दिया गया है जिस पर कीरती ने कहा है कि चीते को किसी भी तरह का कोई ड्रग नहीं दिया गया है वो यहीं बड़े हुए हैं, ये नाशनल पार्क है, उनका नाशनल इनवार्मेंट जहां वो रहते हैं, वो इस नाशनल पार्क में अपने नाशनल इनवार्मेंट में बिलकुल सुरक्षित हैं खिलजी से लेके कपिल देव तक, अपने लुक के लिए और दमदार अक्टिंग के लिए जाने जाने वाले रनवीर सिंग के फैंस के लिए आज दुगने खुशी का दिन है एक तो उनकी फिल्म 83 का फर्स्ट लुक और दूसरा उनका बढ़ देख उनका ये लुक हूबा हूब कपिल देव से मिल रहा है और सोशल मीडिया पर पूरी तरह से च्छा चुका है इतना ही नहीं उनके फैंस ने काफी सारे कमेंट्स तक कर डाले हैं तो आज के लिए इतना ही एंटर्टेन्मेंट की चटपटी खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ हमारे चानल बी एच बी सी कर